मुझफरपुर में एक 40 वर्सिय महिला की शंदिग्द इस्थिती में मौत हो गई उसका सब रेलबे ट्रैक किनारे मिला मामला काटी थाना छेत्र के दामोदरपुर रेलबे गूम्टी के शमीब की है जहां महिला का सब मिला है वहीं लोगों की मौके पर भीर जुट गई लोगों ने मामले की जानकारी काटी थाना की पुलिस वा रेल पुलिस को दी सूचना पर पहुँची काटी पुलिस ने घटना अस्तल की जाच की शब को कबजे में लेकर पोष्ट माटम के लिए सकेम सी एच भेज दिया मिर्दका की पहचान काटी थाना छित्र के पहारपुर निवासी 40 वर्सिये रानी देवी के रूप में हुई है घटना के बाद परजनों में कोहराम मचा हुआ है परजनों ने बताया कि मिर्दका के पति की पहले ही मिर्द्यू हो चुकी है उसके 6 बच्चे हैं 5 बेटी वह एक पेटा वह कोलवा में बरतन चौका कर परिवार का भरन पोशन करती थी वह काम करने के लिए निकली थी उसके बाद लोटकर घर नहीं आई उसका मोबाइल भी बंद था जब देर रात हुई तो खोजबीन शुरू की गई पता लगा कि एक महिला का लास ट्रैक से मिला है मौके पर गय तो देखा की रानी का चपलवा शाल रेक किनारे परा है जिसके बाद थाने गए वहाँ से सके मसीच पहुँचे तो देखे की लास रानी कहीं था मामले में पुलिश का कहना है की घटना की जाच की जा रही है परिजनों का बयान दर्ज कराने की कवायत की जा गतना सरकर को भोलत रहा है जर काम करने गई है और काम करनके लोटी नहीं है दोबारा शवीर में मेरा फोन आया है भती जी भग नी पर तक बोली भग नी जह नहीं है मेरा घहर फोची थाना पर जी जाकर अथी लिख पाई ये तो गिये तो थाना पर थाना बाला बोला यही रेलबे लाइन पर लास मिली है तो हम लोग यहां कर देखें तो मेरी मिली लास है कितना उमर रहा होगा? 40 साल उमर असर रानी मतो रानी देभी पती का नाम? दिनेस मतो सुर्गे दिने पारपुर कहा है अब उनको भाई हुए हम उनको भाई हुए हमा नाम कंदू पतेल है हमा खारागात का कितना है अपने शेर मुझदफरपुर में पहली बार आ गया है मैजिक ट्विश टर्किस आइस्क्रीम तो बनाई अपने पार्टी वर ने आयो जुनों को और भी खास टर्किस आइस्क्रीम के साथ साथी बर्डे अनिवर्श्री आदी के बुकिंग के लिए अभी संपर्क करे 947074 0068 पर हमारा पता है 34 फूटपोर्ट ग्रैंड मॉल मिठरपूरा मुझदफरपूर